शैनास क्यों कर रही है विकास गुपता को सोशल मीडिया पर अनफॉलो आखिर विकास और शैनास के बीच में क्या हो गया मैं हीना कुमावत फर्विंडो पर आपको बताऊंगी लेकिन अगर आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सबस्क्राइब कर लीजे विकास गुपता और शैनास इन दोरों की बहुत सारे वीडियो आपने सोशल मीडिया पर देखे होंगे इन दोरों की कैमिस्ट्री यहां तक कि विकास जो है सिदनास को हमेशा सपोर्ट करते वे दिखे उन्होंने कुछ समय पहले भी ये बात बोली कि मैंने सिद्धात के बारे में बताया लेकिन बोला कि नास के बारे में मुझे पता नहीं सिद्धात के साथ मैं काम कर रहा हूँ अब ऐसा क्या हो गया कि शैनास ने विकास को अनफॉलो करना शुरू कर दिया गया अब मैं आपको बताती हूँ कि दरसल हुआ क्या ये खबर मैंने आपको बताई थी कि फिनाले से पहले जो है शो छोड़कर शैनास चले गई ये बात बिल्कुल सही है लेकिन ऐसा क्या हुआ था विकास घर के अंदर गई है ये भी आपने देखा तो विकास जब फिनाले के ल तो फिर वो बोलेंगे तो फिर तुम घर के अंदर क्या रही हो निकल जाओ और वो उठेंगी अपना समान पैक करेंगी और फिनाले से पहले ही घर से निकल जाएंगी मुझसे शादी करोगे का शो वो छोड़ देंगी और बाहर जाकर जो उन्होंने किया वो ये कि उन्होंने बाहर आते ही विकास गुपता को कर दिया अनफॉलो जिहां स्पॉट बॉय पे एक हमर आयो उसके अनुसार जो है वो अनफॉलो कर रही है विकास गुपता को और हर सोचल प्रेटफॉर्म से उन्होंने अनफॉलो करने शुरू कर दिया तो क्या उनको विकास की ये बात बुरी लगी दरसल ये बात तो जैभानुशाली ने भी बोली जैभानुशाली और माहिवेजी उसके बहुत ही करीबी रहे है और शैनाज उनके घर भी जब उनको फ्राइडे साटर्डे का ब्रेक मिलता है तो वो गई थे और उन्होंने वो वीडियो भी पोस्ट किये थे उनके घर में माहि के साथ उनके बच्चे के साथ विकास गुपता इनके बहुत नजदीकी फ्रेंड है वो घर के अंदर आए उन्होंने भी ये बात बोली और शैनाज को बुरी लगी तो कही न कहीं उनके करीबी सिर्फ और सिर्फ उनसे यही कहना चाह रहे थे कि अगर सिधार तुमारे घर में दिल में है अगर उसके तुमारे मन में सिर्फ उसी के लिए जगा है तो तुम शो में कर क्या रही हो अगर तुम शो कर रही हो तो अपना 100% दो तो ये सारी बाते सना को इतनी पुरी लगेंगी कि वो शोड़के चली जाएंगी हाला कि शैनाज पहले दिन से ये बोलती नहीं है कि उनको सिर्फ और सिर्फ सिधार से मतलब है सिधार से वो प्यार करती है और उनके लिए सिर्फ सिधार ही मैटर करते है तो ऐसे में विकास और उनके बीच की इस अनबन के बाद शैनाज ने शो छोड़ा और विकास जब शोगर के बहार आए तो उनको देखकर ये बहुत ही लगा कि अरे शैनाज ने मुझे unfollow कैसे करना शुरू कर दिया तो अब देखते हैं कि इन दोनों की दोस्ती जो है वापस होती है नहीं होती या सिर्फ ये थोड़े दिनों की अन्बन है क्योंकि दोस्तों में हमेशे ऐसी चीज़े चलती रहती है तो आपको क्या लगता है कमेंट जरूर कीजेगा और कमेंट से पहले चैनल को सब्सक्राइब भी कीजेगा और मैं डिस्क्रिप्शन में जो है अपने ट्विटर, फेस्बुक और इंस्टा का भी लिंक डाल रही हूँ हो सके तो उसे भी फॉलो कीजे क्योंकि इंडस्ट्री की बहुत सारी खबर आती है बहुत सारे इंडस्ट्री की अपडेट्स जो है मैं ट्विटर और इंस्टा पर भी डालती रहती हूँ और फेस्बुक पर भी डालती रहती हूँ तो हो सके तो उसको भी फॉलो जरूर कीजेगा